रियल FEMINISM क्या होता है? ऑब्वियसली ये तो नहीं होता है कि आप जाके रास्ते में कोई कैब ड्राइवर को उनकी गाड़ी से निकालो और बहुत सारी थप्पड़े मारो और उनकी प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करो। अगर आपको नहीं पता, लखनऊ में ऐसा ही एक केस हुआ है एंड उसकी बहुत सारी अब इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। लड़का और लड़की जो हैं दोनों के इंटरव्यूज़ भी अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी अगर आप उसके बारे में और जानना चाहते हो। पर इस दौर क्या हुआ है कि बीच में ऑब्वियसली जो बहुत ही रीजनल न्यूज़पेपर्स हैं, पहले तो वो ये रिपोर्ट कर रहे थे, बाहर वाले कोई you know nobody really cared enough to report about this incident. उसके बाद जब इंटरनेट पे ये वीडियो बहुत वायरल हो गया तो थोड़े थोड़े बिग मीडिया हाउसेस भी इसे पिकअप करने लग गए because इतने सारे लोग इसके बारे में बात कर रहे थे और इसे गूगल कर रहे थे। एंड then आए आपके इन्फ्लुएंसर्स या इन्फ्लुएंशियल पेजेस सॉर्ट ऑफ जो होते हैं, ब्लॉगिंग साइट्स, वो भी इसके बारे में पोस्ट करने लग गए। बट द थिंग इज़, उनके पोस्ट का जो गोल था, जो मोटिव था, वो शायद कुछ और ही था। ये इंसिडेंट के बाहर आने के बाद कुछ लोग FEMINISM, फेमिनिस्ट्स ये सब चीज़ें ब्लेम कर रहे हैं, उसके बारे में मैं आगे बात करूँगी। पर ये कुछ लोग हैं जो इसके बारे में पोस्ट बना रहे हैं, वो इसलिए नहीं बना रहे हैं ताकि वो बोलें कि ये गलत हुआ है या इसके बारे में उन्हें रिपोर्ट करना है और थिंग्स लाइक that. कुछ लोग, काफ़ी लोग इनफैक्ट ऐसे अब आए हैं सामने जो अब इस केस के बारे में बात कर रहे हैं because उन्हें FEMINISM को डिफेंड करना है। एंड I feel like अगर आपको अपना मूवमेंट डिफेंड करने के लिए ही इसके बारे में पोस्ट बनाना है, I mean you might as well just don't post about it. जब ऐसा इंसिडेंट हुआ है किसी के साथ, इतना ह्यूमिलिएटिंग इंसिडेंट हुआ है जिसमें फॉर द मैटर वो इंसान जिस वो जो मार खा रहा था, he was in jail, his brother was in jail, at least वो दोनों यही क्लेम करते हैं अपने इंटरव्यू में। अगर ऐसा हुआ है एंड स्टिल आपका purpose of your post is to defend your movement, I think आपको रियली एक स्टेप बैक लेने की ज़रूरत है एंड सोचने की ज़रूरत है कि you know आप कोई चीज़ में इतना डीपली घुस गए हो क्या that you don't that you don't see anything from a normal human empathetic point of view anymore. And इसमें एक बड़ी आयरनी ये भी है कि अगर कोई फीमेल she has faced और uh, तो उसमें अगर तब मेन आके लिखे कमेंट्स में नॉट ऑल मेन या something of that sort, so obviously लोग आके बोलते हैं कि यार ये पॉइंट नहीं है टू टॉक अबाउट दिस, आप इसके बारे में या मेंस इश्यूज़ के बारे में अलग टाइम पे बात करो, अभी आप विक्टिम पे फोकस करो, आप अभी इसके बारे में क्यों बात कर रहे हो। और हाँ, जब एक स्पेसिफिक ऐसे केस की बात हो रही है, I totally understand कि ऐसे आके उधर बोलना it is very very wrong. और काफ़ी बार फेमिनिस्ट ही हैं या FEMINISM मूवमेंट फॉलो करने वाले ही जो लोग हैं वो आके ऐसी चीज़ें हमें बताते हैं और सिखाने की कोशिश करते हैं, बट जब इस पे बात आई तो वो नैरेटिव ट्विस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। वाई?
अब इस सिचुएशन में भी I think it is important कि पहले हम उस उसको देखें who has faced all these issues और इसके बारे में बात करें कि ऐसा क्यों हो गया कि जो लोग इन्वेस्टिगेशन जिन्हें करना चाहिए, जो हमारी पुलिस फोर्स है, उन्होंने उसके बिना ही सिर्फ लड़की का बयान लिया और लड़के का बयान नहीं लिया और उसे ही जेल में डाल दिया। आज अगर शायद ये केस हमारे सामने नहीं आता, यू नेवर नो, वो अब तक शायद जेल में बैठा होता। तो एट दिस पॉइंट एक डिफेंस क्यों लाने की कोशिश कर रहे हैं about feminism, I have no idea. And एक और चीज़ जो काफ़ी मैंने फेमिनिस्ट पेजेस पे या स्पीकर्स से सुनी है, विच इज़ दैट कि यू नो जब वो मेन की बात करते हैं, वो सर्टन मेन की बात करते हैं, वो उनकी बात नहीं करते हैं जो uh, ऐसे नहीं हैं, जो बुरे लोग नहीं हैं। Understandable, but in this situation as well अगर कोई फेमिनिस्ट या FEMINISM को ब्लेम कर रहा है, फॉर द मोस्ट पार्ट वो ऐसे लोगों को ब्लेम कर रहे हैं जो यू नो गलत काम करते हैं, जो मिसांड्री प्रैक्टिस करते हैं, वो मोस्टली आई गेस हर एक जन को नहीं ब्लेम कर रहे हैं। So it's like just go ahead and practice what you preach. आप ऐसा मत करो कि एक तरफ हम ये बोलेंगे और फिर जब दूसरा सिचुएशन है we'll completely turn around and talk about something completely else. On the other hand मैं डेफिनेटली बात करना चाहती हूँ कि इसमें पूरे FEMINISM मूवमेंट को ब्लेम करना इज़ जस्ट, आई मीन, जो लोग ये कर रहे हैं, I am pretty sure are most of them are just trolls <laughs> on the internet और पीपल जो एनी वे रिगार्डलेस ऑफ ये इंसिडेंट होए या नहीं होए वो FEMINISM में नहीं बिलीव करते थे, वो एंटी फेमिनिस्ट थे। सो इट्स नॉट लाइक ये इंसिडेंट ने उनका माइंड बदला है या किसी और का माइंड बदला है, they were just always like that. जो एक चीज़ मैंने देखी, कुछ लोग ना वो रेड पेजेस सॉर्ट ऑफ बना रहे हैं कि किसी का पोस्ट शेयर कर रहे हैं दैट ओ ये फेमिनिस्ट ने ऐसा ऐसा बोला अबाउट दिस केस, तो इसको जाके रेड करो, कमेंट सेक्शन में ये लिखो वो लिखो and things like that. I personally think that anti FEMINISM जो है as in itself is not a movement and I don't know इसका कोई पॉजिटिव नतीजा भी है या नहीं है, बट अगर आपको ये केस देख के बुरा लगा, आप कोई भी वे में मेन को हेल्प करना चाहते हो, I would honestly suggest if you have the time कि आपको ये कमेंट रेज या जो भी करनी है, इंस्टेड आप कोई एनजीओ में वॉलंटियर कर सकते हो, चाहे वो मेंस राइट्स की एनजीओ या कोई भी और एनजीओ हो, whatever cause you believe in. And volunteering करना सिर्फ ये नहीं होता है कि आप जाके पैसे कलेक्ट करने की कोशिश करो या आपको बहुत ट्रैवल करके छोटी छोटी जगहें जाना होगा। समथिंग एज सिंपल एज आप कोई एनजीओ का सोशल मीडिया पेज हैंडल कर दो at a very cheap cost और फ्री ऑफ कॉस्ट, उन्हें ग्राफिक्स में, वीडियोज़ में, ये सब चीज़ों में हेल्प कर दो। I mean that itself also is a part of volunteering, so you know that might just be a better use of time rather than trading comment sections. But I think अब ये हो गया है कि फ्रॉम द फेमिनिस्ट साइड और एंटी फेमिनिस्ट साइड ये हो गया है कि हम अब ये पूरे इंसिडेंट को FEMINISM से रिलेट करेंगे और जो पर्सन एक्चुअली सफ़र कर रहा था उसके बारे में शायद बात नहीं करेंगे, उसको हेल्प कैसे करनी है उसके बारे में बात नहीं करेंगे। So I think it's very counter productive. अब तक जितना मुझे पता है फ्रॉम वेरियस सोर्सेज उन्हें हेल्प मिल रही है in this situation, but if you know of any place जिसमें में हम कलेक्टिवली उन्हें हेल्प कर सकते हैं, सो डेफिनेटली प्लीज़ आप कमेंट्स में डालिए या मुझे डीएम कीजिए and I will share that. And I don't think enough people इसमें सोशल क्लास या इकोनॉमिक क्लास की भी बात कर रहे हैं। इसमें जेंडर एक रोल डेफिनेटली प्ले करता है, बट uh, सोशल क्लास और इकोनॉमिक क्लास भी बहुत बड़ा एक रोल पे कर, प्ले करता है। अगर आई थिंक वो कोई और you know इंसान होता who was maybe you know bigger car much better car expensive car और समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट तो uh, वो फीमेल शायद she wouldn't go ahead and do something like this अगर वो एक ड्राइवर ही होता बट नॉट नेसेसरली एक अगर वो एक ड्राइवर ही होते नॉट नेसेसरली एक हाई इकोनॉमिक क्लास में बट स्टिल कोई बड़ी पॉश गाड़ी के ड्राइवर होते little bit more you know social points और whatever you want to call it तो भी शायद उनका ये वो वो जाके ये नहीं करते वो जाके प्रॉपर्टी तो डिस्ट्रॉय नहीं करती आई गेस सो ये केस में या आप हितेशा चैटर्जी जोमेटो वाला केस देख लो उसमें भी I think social and economic class भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। And I don't know about other places but India में तो आई फील ऐसे लोग हैं जो you uh, नो कुछ जॉब्स को इतना नीचा देखते हैं वेयर वो uh, जो जो लोग ये जॉब्स कर रहे हैं वो उन्हें बेसिक ह्यूमन रिस्पेक्ट भी नहीं देते हैं। एंड मैं सिर्फ ये बाहर के लोग और बाहर की दुनिया और उसके बारे में बात नहीं कर रही हूँ। Definitely I have seen this मेरे खुद के फ्रेंड सर्कल हो या मेरी खुद की फैमिली हो कोई uh, ऐसा मैंने देखा है और एक बहुत ही एक ही चीज़ है बहुत ही बुरी चीज़ है। And I just hope that अगर आप देखो ऐसे कि कोई किसी और को uh, बहुत ही बुरे वे में ट्रीट कर रहा है जस्ट फॉर द रीज़न कि उनका एक ऐसा जॉब है जिन्हें ये रिस्पेक्ट नहीं करते हैं I think you should definitely definitely step in and try to explain it to them. मैं तो ये करती ही हूँ और अगर कोई मेरे से ये ज़्यादा क्लोज इंसान नहीं होता I just try to distance myself a little because it says a lot about a person how they treat somebody who doesn't come from the same economic or social class as them. Anyway, that is all for this video and I am very very glad कि बहुत ही मेन स्ट्रीम मीडिया सोर्सेज इसके बारे में अब बात कर रहे हैं, हमें रेगुलरली इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल रही है। आई जस्ट होप ये सेम एक जोमेटो हितेशा चैटर्जी जैसा केस जैसा नहीं हो जाए या you know the Rohtak girls case, it could just end up like that. I hope it doesn't. मैं स्टिल कंटिन्यू करूँगी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में और दूसरे जो मैंने इसके बारे में वीडियोस पोस्ट किए हैं उसके डिस्क्रिप्शन में अपडेट करना कि क्या हो रहा है about the story and if मैंने कोई अपडेट मिस किया है या मैंने कुछ गलत बोला है please let me know in the comments और DMs and I will change it. Thank you so much for watching. Bye bye. I see you in the next one.